हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel target government post में। बीएड से जुड़ी जानकारी के लिए आप लोग जुड़ सकते हैं। नीचे दी गई रेड कलर की सब्सक्राइब बटन दबा करके और बगल में दिए बेल आइकन को ऑल करके प्रेस कर सकते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं न्यू कॉलेज लिस्ट, ये कॉलेज लिस्ट आपको <clears throat> डाउनलोड करनी होगी और डाउनलोड करके देखिए, पहले जो मैंने आपको प्रीवियस ईयर की कॉलेज लिस्ट दी हुई थी उसमें लगभग सारे ही कॉलेज थे और इस कॉलेज लिस्ट में कुछ नए प्राइवेट कॉलेज ही शामिल हुए होंगे, क्योंकि गवर्नमेंट कॉलेज तो सारे वही हैं और जो सीटें हैं उनमें वही हैं। हाँ, तो आप लोग क्या करेंगे कि उसको डाउनलोड कर लेंगे। कुछ लोगों का कमेंट आया हुआ था कि उसमें कुछ कॉलेज शामिल नहीं थे या फिर आ, किसी एक यूनिवर्सिटी के कॉलेज उसमें सम्मिलित नहीं थे, तो हो सकता है कि नहीं होंगे। तो चलिए, इसमें क्या है ना कि आपको सारे यूनिवर्सिटी के कॉलेज, जो लखनऊ यूनिवर्सिटी है इसी ने ही वो कॉलेज लिस्ट जारी करी है और मैं डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दे रहा हूँ और दिखा भी दे रहा हूँ कि किस प्रकार से वो आपकी डाउनलोड होगी, कितने उसमें पेज हैं। तो आप देख पा रहे होंगे लगभग इसमें 232 पेज हैं, लगभग नहीं 232 ही पेज हैं। और ये कॉलेज लिस्ट इस प्रकार से आप देख पा रहे होंगे। हालांकि जो मैंने पहले वाली आपको दी थी वो आपके लिए हेल्पफुल इसलिए थी कि उसमें फ़ीस भी दी हुई थी, इसमें केवल सीटें दी हैं और डिटेल दी गई है, सेल्फ फाइनेंस है कॉलेज या फिर एडेड कॉलेज है, ठीक है। और कॉलेज का जो एक ऑफिशियल नंबर है वो दिया गया है और कॉलेज की जो मेल आईडी है वो यहाँ पर आपको दी गई है। तो ये सारी जो है आप पीडीएफ डाउनलोड करके अपने नियर का जो कॉलेज है जिसमें एडमिशन लेने जा रहे हैं या आपको जानकारी करनी है उसमें कॉन्टैक्ट के बेस, कॉन्टैक्ट के लिए भी आप कॉन्टैक्ट नंबर लेकर के उनसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। कोई समस्या आ रही कि हम यहाँ पर आपके यहाँ एडमिशन ले सकते हैं, कैसे ले, हालांकि हम आपको गाइड कर रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी। और ऐसे और एडमिशन डायरेक्ट नहीं हो जाता है। वो लोग भी अगर बोल रहे हैं, कोई आपसे बोल रहा है कि हम आपका एडमिशन करवा देंगे और आपको कहीं काउंसलिंग करवाने की ज़रूरत नहीं, हालांकि काउंसलिंग से ही एडमिशन होता है। अब आप सारे डॉक्यूमेंट्स अपने उस कॉलेज में सबमिट कर देंगे और आपसे यूज़र आईडी और पासवर्ड भी ले लिया जाएगा। तो वो क्या करते हैं कि आपकी जो सीट है अपने कॉलेज में ही अलॉट करवा लेते हैं जब काउंसलिंग होती है, और जिस राउंड में काउंसलिंग होगी उस राउंड में ही आपकी काउंसलिंग। ऐसा नहीं है कि आपकी रैंक 1 लाख से ऊपर है और आप फर्स्ट राउंड में जो फर्स्ट फेज़ होगा 1 से लेकर के 50,000 तक वाले स्टूडेंट हैं उनमें आप शामिल होकर के आपको सीट मिल जाए, ऐसा नहीं है। उनकी काउंसलिंग हो जाएगी जब आप जिस फेज़ में होंगे, जिस चरण में शामिल होने के अकॉर्डिंग होंगे, शेड्यूल के अकॉर्डिंग जिस चरण में आप शामिल हो पाएंगे उसी चरण में ही आपका काउंसलिंग हो करके वो वो कॉलेज वाले जो हैं अपने यहाँ सीट अलॉट करवा लेते हैं, ठीक है। तो फिर वो क्या होता है ना, फ़ीस के अकॉर्डिंग फ़ीस हो सकता है कि आपसे पूरी ना लें, 30,000 जमा करवा लें, बाकी आपसे बोलने कि ठीक है आप बाद में दे दीजिएगा। तो इस तरीके से भी भाई कई लोगों का प्रश्न आ रहा था, इसलिए मैंने ये बात आपको बता दी है। तो ऐसा नहीं कि वो लोग नहीं करवा सकते हैं या आपको डर लग रहा है। हालांकि हाँ, नए कॉलेज में एडमिशन लेने से पहले एक बार सोच लेना, फंसना नहीं कहीं पे। काउंसलिंग के थ्रू जाओगे तो स्कॉलरशिप का कोई इशू नहीं रहता, स्कॉलरशिप आती ही आती है। लेकिन डायरेक्ट काउंसलिंग में कभी कभी क्या होता है, डायरेक्ट एडमिशन हमने ठीक है, उन्होंने बोला कि हाँ ठीक है हम अपने यहाँ आपका एडमिशन करवा लेंगे, लास्ट टाइम पर फिर उन्होंने बोल दिया कि आपका एडमिशन सुनिश्चित नहीं हो पाया है, तो फिर आप क्या करोगे, काउंसलिंग भी ख़त्म हो जाएगी, फिर क्या करोगे।
ठीक है, ऐसा बहुतों के साथ हुआ, पिछले साल ऐसा बहुतों के साथ में हुआ, उनका पैसा वापस कर दिया कॉलेज वालों ने कि आपका।